Guys आप इस वाली फ़ोटो के देखिए, क्योंकि ये काफ़ी शानदार लग रही है और आपको फोकस करने के लिए सिंपली यहाँ पे टैप करना है और एक फ़ोटो क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी जो आईफोन की फ़ोटो प्रोसेसिंग है वो काफ़ी फास्ट है और देखिए इसमें काफ़ी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। आप इसे काफ़ी जूम आउट कर सकते हैं और इसकी डिटेल को देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी तरह से इसने मेंटेन किए डिटेल्स। और हम एक और शॉट क्लिक करने की कोशिश करते हैं और ये एक अनदर प्लांट है, इसकी भी हम फ़ोटो कैप्चर करते हैं। आप देख सकते हैं जो फ़ोटो प्रोसेसिंग है वो काफ़ी फास्ट है और एक्यूरेट भी है। ये एकदम से ही प्रोसेसिंग करने के बाद आपको काफ़ी सारी डिटेल्स यहाँ पे मेंटेन करके देता देखता देता है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी एक्यूरेट है और इसमें जो ब्लर इफेक्ट है थोड़ा थोड़ा ये डाल देता है अपनी तरफ से। वैसे तो इसमें ब्लर का कोई ऑप्शन नहीं आता इस वाले फ़ोन में, iPhone se 2 में 2020 में, और आप देख सकते हैं फिर भी ये काफ़ी कैपेबल फ़ोन है। इस वाले फ़ोटो में भी आप काफ़ी क्लैरिटी और डिटेल्स देख सकते हैं। इसीलिए गाइस हम आपको लाइव दिखा रहे हैं। और गाइस अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए अभी के अभी और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट करके आप हमारी वीडियोस पे लगातार बने रहिए। हम आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और इसी तरह की वीडियोस बनाते रहते हैं चैनल पे, तो सब्सक्राइब कर लीजिए अपने छोटे भाई के चैनल को। और आप देख रहे हैं ये नेक्स्ट शॉट है और ये काफ़ी अच्छा है और इसमें भी काफ़ी इसने डिटेल देखिए, कलर जो एक्यूरेसी है वो काफ़ी क्लियर है, जो एग्जैक्ट जो कलर है फ्लावर का बिल्कुल इसने कैप्चर करने की कोशिश की है। Close to natural photos capture करता है iPhone se। इसीलिए आईफोन्स के जो कैमराज होते हैं, जो कैमरा सेंसर होता है, वो काफ़ी एक्यूरेट फ़ोटो को और वीडियो रिकॉर्डिंग करता है। तो चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट शॉट पे। और ये कांटेदार पेड़ है, प्लांट है, और इसमें भी आप देख सकते हैं कि एच टू एच इसने थोड़ा सा ब्लरी इफेक्ट देने की कोशिश की है और अच्छा लग रहा है ये फ़ोटो भी। तो इसमें आप नॉर्मली फ़ोटोग्राफी कर सकते हैं, ठीक है। ये एक अनदर प्लांट है छोटा सा, इसकी भी हम इमेज क्लिक करने की कोशिश करते हैं गाइस। तो कुछ इस तरह से आपको फ्रेम में एडजस्ट एडजस्ट करना है अपने फ़ोन को और करिए क्लिक फ़ोटो को, तो फ़ोटो काफ़ी अच्छी आएगी। आप देख सकते हैं कि फ़ोटो काफ़ी अच्छी आई है और क्लियर है एकदम। तो कुछ इस तरह से भी आप शॉट ले सकते हैं और अपनी सोशल मीडिया पेज से पोस्ट कर सकते हैं। अगर आप कुछ भी ऐसा इंस्टाग्राम पे पेज को चला रहे हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। सो गाइज़ ये भी कुछ इसी तरह का फ्लावरी प्लांट है और इसमें काफ़ी सुंदर फूल आ रहे हैं। तो इसकी हम फ़ोटो कैप्चर करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं।
सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ से, सॉरी, आप देख सकते हैं किस तरह से इसने काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया है सब कुछ। और आईफोन का जो फोकस होता है काफ़ी शार्प होता है और एक्यूरेट होता है, तो काफ़ी ठीक लग रहा है। और इस तरह के फ्लावरी प्लांट को आप कैप्चर कर सकते हैं अपने iPhone se 2020 से। सो गाइस, तो चलिए गाइस अब आती है बात वीडियो रिकॉर्डिंग की। और वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको एच डी सेवन ट्वेंटी और फोर के का आपको ऑप्शन मिल जाता है। और अगर बात करें फ्रेम की तो आपको थर्टी, ट्वेंटी फाइव और सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन मिल जाता है। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं सबसे पहले फोर के और एच डी। तो यहाँ पे हम H D sixty F P S पर यहाँ पे हम यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद में आपको वीडियो रिकॉर्डिंग दिखाते हैं। तो कुछ इस तरह से हमारा फ्रेम रहेगा और वीडियो को कर देते हैं स्टार्ट। और आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा वीडियो में हमें ब्लर का इफ़ेक्ट मिल रहा है, ठीक है। और जो इसका फोकस है वो भी ठीक-ठाक है। तो कुछ, कुछ इस तरह से आप थोड़ी देर स्क्रीन पे अपनी फिंगर को रख के ऑटो फोकस और एक्सपोज़र लॉक कर सकते हैं। और बिल फिर आपका जो, जो कलर्स वगैरह चेंज हो जाते हैं, ठीक है, एक्सपोज़र चेंज होता है, वो नहीं होगा, वो दिक्कत आपको फेस करने को नहीं मिलेगी। तो काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्डिंग हो गई है, मैं आपको दिखाता हूँ अब। फोकस है वो भी ठीक ठाक है। तो कुछ, कुछ इस तरह से आप थोड़ी देर स्क्रीन पे अपनी फिंगर को रख के ऑटो फोकस और एक्सपोज़र लॉक कर सकते हैं और बिल फिर। सो गाइज़ आप देख सकते हैं कि काफ़ी इसने अच्छी वीडियो रिकॉर्डिंग की है और मैंने आपको बिल्कुल लाइव दिखाई है। तो सब्सक्राइब कीजिए अभी के अभी बिल्कुल, और लाइक कर दीजिए वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो। तो चलिए दूसरी अब हम नेक्स्ट शॉट की तरफ चलते हैं। इसमें भी काफ़ी डिटेल है। सो गाइस इस वाली शॉट में इस वाली देख सकते हैं कि गाइस पीछे एक नदी बह रही है। बेसिकली मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ये गोमती नदी है जो कि लखनऊ साइड में बहती है और ये काफ़ी प्रसिद्ध नदी है और इसमें काफ़ी जल भी है, ठीक है। तो ये वाला शॉट हम देख लेते हैं। बस एक छोटी सी जानकारी दी है गाइस मैंने आपको। आप देख सकते हैं जो पीछे नदी बह रही है ये एक्चुअल में ये काफ़ी बड़ी नदी है, आप देख सकते हैं। अगर मैं फोकस करूं तो हाँ देख सकते हैं आप, और इसमें काफ़ी जल भी रहता है।
तो ये वाला शॉट है, इसमें देखिए गाइस, इस वाले शॉट में काफ़ी डिटेल्स आपको दिख जाएंगी और एज टू एज आपको डिटेल्स दिखेंगी। और इसमें थोड़ा-थोड़ा जो खाली स्पेस है वहाँ पे ग्रीनिश जो स्पेस है वहाँ पे आपको ब्लर का इफेक्ट दिखेगा और जो एक्चुअल जो ऑब्जेक्ट है उसमें काफ़ी डिटेल्स आपको दिख जाएंगी। ये एक, ये एक तरह का फ्लावर ही है, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी जो सीड्स हैं प्लांट के वो भी काफ़ी विजिबल है, देख सकते हैं गाइज। सो गाइज अब यहाँ पे टेस्ट करते हैं स्लोमो वीडियो और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ यहाँ पे जानवर यहाँ पे आ, चल रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे एक भैंस है, तो देख लेते हैं। सो गाइज आप देख सकते हैं स्लोमो वीडियो कितनी अच्छी है यहाँ पे 240 एफ पी एस पे। और यहाँ पे आपको ऑप्शन 120 एफ पी एस का भी मिल जाता है जिसमें कि आपको थोड़ा स्लो मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी नॉइस है गाइस, तो इसलिए सॉरी चाहता हूँ। और आप देख सकते हैं स्लोमो वीडियो काफ़ी शानदार रिकॉर्ड की है इसने। इस वाले फ़ोटो में भी आप देख सकते हैं काफ़ी डिटेल है और जो लीव्स हैं इस गेट पे लगी हुई वो भी काफ़ी अच्छे से उनका डिज़ाइन जो है वो दिख रहा है प्रॉपर, और जो कलर है वो काफ़ी एक्यूरेट है।